जी नमस्कार।
नमस्कार बच्चों, मैं श्रीमती रजनी चौधरी, पूर्व शासकीय आदर्श उच्चतर माध्यमिक विद्यालय निमोरा से। जैसा कि आप सभी जानते हैं, अभी फिर से कोरोना बढ़ गया है और ऑनलाइन क्लासेस लेने हैं, स्कूल में आप लोग को नहीं बुलाया जा रहा है, तो इसी तारतम्य में हम लोग आगे कड़ी में क्लासेस ले रहे हैं और इसमें आपको बहुत ध्यान देते हुए अच्छे से पढ़ाई करनी है। जैसा कि हमारा आज का टॉपिक है सजीवों में उत्सर्जन, तो हम खाना खाते हैं, भोजन ग्रहण करते हैं, जो भी जैविक क्रियाएँ करते हैं, तो जैविक क्रियाओं के करने के लिए जो भी जैविक क्रियाएँ होती हैं, उन जैविक क्रियाओं के फलस्वरूप हमारे शरीर में भोजन का अवशोषण होता है, पाचन होता है और जो मुख्य तत्व हैं वो हमारे शरीर के द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं और कुछ वेस्ट मटेरियल्स जो होता है वो हमारे शरीर के द्वारा बाहर निकाला जाता है। तो इस वेस्ट मटेरियल को शरीर से बाहर निकालने की क्रिया को हम क्या कहते हैं? उत्सर्जन। तो ये उत्सर्जन होता क्या है शरीर सजीवों में, और इस उत्सर्जन को हम जिस अंगों
टच करिए आगे बढ़ा के
खिसकना पड़ेगा। तो इस इस प्रकार से हमको सजीवों में उत्सर्जन के लिए जो भी अंग होते हैं उन अंगों के उपयोग से एक सिस्टम बनता है, एक तंत्र बनता है, जिसको हम उत्सर्जन तंत्र या एक्सक्रीटरी सिस्टम कहते हैं। और इसका काम होता है removal to waste from our body, means हमारे शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालना। और इसमें मुख्य रूप से हमारे बहुत सारे अंग काम करते हैं। देखिए, हम देखते हैं इन उपयोगी अनुपयोगी पदार्थ जो हैं उनको अपशिष्ट पदार्थ कहते हैं और ये शरीर के लिए हानिकारक होते हैं। और यदि शरीर में ये अधिक समय तक रहते हैं तो स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है और इसी के कारण हम इसलिए हमें इनको शरीर से बाहर निकाल देना चाहिए। अब शरीर से इन अपशिष्ट पदार्थों को, अनुपयोगी पदार्थों को निकालने के लिए एक व्यवस्थित स्थान है, जिसको कि जैसे हम चित्र में देख रहे हैं शौचालय, जो कि हमारे स्वच्छ भारत अभियान का अभिन्न अंग है। और हमको खुले में शौच नहीं जाना चाहिए क्योंकि उससे बहुत प्रकार की बीमारियाँ होती हैं। समुचित रूप से शौचालय का उपयोग करना चाहिए और उसके बाद अच्छी तरह से हाथ साबुन से धोना चाहिए। अब जो हमारे उत्सर्जी पदार्थ निकलते हैं उनमें अपशिष्ट में स्टूल होता है और यूरिन होता है।
तो जो यूरिन या मूत्र होता है, यह एक उत्सर्जी पदार्थ है और मूत्र को शरीर से बाहर निकालने के लिए एक विशेष प्रकार का तंत्र होता है, जिसको हम मूत्र तंत्र या उत्सर्जन तंत्र कहते हैं। इस तंत्र में क्या कौन कौन से अंग होते हैं? एक जोड़ी वृक्क होते हैं, रक्त वाहिकाएँ होती हैं, मूत्र वाहिनी होती है, मूत्राशय होता है और मूत्र मार्ग होता है। जैसा कि हम चित्र में देख रहे हैं, हमारे शरीर में सबसे पहले एक जोड़ी वृक्क होते हैं। ये देखिए बीच वाले चित्र में आपको दिख रहा है दो सेम के बीच के आकार के आजू बाजू रेड कलर के। तो ये वृक्क जो हमारे हैं डायफ्राम के नीचे उदर गुहा में रीढ़ की हड्डी के दोनों ओर स्थित होते हैं और ये गहरे लाल रंग के होते हैं और सेम के बीच के जैसी इनकी आकृति होती है। इनको हम वृक्क या किडनी कहते हैं। सर आगे नहीं बढ़ रहा। इनको हम वृक्क या किडनी कहते हैं। ये देखिए आपको चित्र में स्पष्ट दिख रहा है ये किडनी, ये लेफ्ट किडनी राइट किडनी, दो किडनी होती हैं और ये धमनी और शिराओं से जुड़ी हो, हुई होती हैं। चित्र में आपको दिख रहा है inferior vena cava, renal artery, renal vein. तो इस तरह से आपको मेनली किडनी देखना है। किडनी सेम के बीच की आकार की होती है, सेम के बीच की आकार की होती है। दूसरा हमारा जो भाग है इसका मुख्य रूप से रक्त वाहिकाएं। रक्त वाहिकाएं हैं, प्रत्येक वृक्क के भीतरी भाग से दो रक्त वाहिकाएं जुड़ी हुई रहती हैं। इनमें से एक रक्त को वृक्क के अंदर ले जाती है और दूसरी वृक्क के छने हुए रक्त को बाहर लाती है। इस तरह से हम देखते हैं कि जो धमनी और शिराएं हैं, धमनियों में शुद्ध रक्त जाता है जो कि शुद्ध रक्त को किडनी में ले जाती है, और जो शिराएं हैं नीले हरे रंग की, वो खराब खून, खराब खून मीन्स ऑक्सीजनेटेड नहीं होता, जिसमें ऑक्सीजन कम हो जाती है, ऑक्सीजन शरीर के अंगों द्वारा ग्रहण कर ली जाती है, उस खून को हम शिराओं के द्वारा फिर से हृदय में छनने के लिए भेजते हैं। तो इस तरह से रक्त वाहिकाएं दो प्रकार की होती हैं। तीसरा भाग जो हमारा आता है वो मूत्रवाहिनी। दोनों वृक्क के भीतर भाग से एक एक मूत्रवाहिनी निकलती है जो वृक्क से छने हुए मूत्र को या यूरिन को मूत्राशय में पहुंचाती है। देखिए आपको दो ये यूरिन ट्यूब्स दिख रही हैं और ये यूरिनरी ब्लैडर नीचे जो थैले के समान संरचना दिख रही है। चौथा भाग जो हमारा होता है वो होता है मूत्राशय एवं मूत्रमार्ग। मूत्राशय मांसपेशियों की बनी एक थैली होती है जिसमें मूत्र इकट्ठा होता है और भर जाने पर मूत्रमार्ग के द्वारा शरीर से बाहर निकाल दिया जाता है। हमारे हम जो पानी पीते हैं वो पानी डेढ़ घंटे के बाद आपके ब्लैडर में चला जाता है।
इसके बाद बारी आती है, देखिए आप ये डायग्राम जो देख रहे हैं सर, डायग्राम जो देख रहे हैं, इस डायग्राम में देखिए हम जो चित्र देख रहे हैं, रक्त वाहिकाएं, ऊपर आपको रक्त वाहिकाएं दिखाई दे रही हैं। ये एक्सक्रीटरी सिस्टम या उत्सर्जन तंत्र का चित्र है। सबसे ऊपर जो येलो भाग में दिखाई दे रहे हैं वो वृक्क या किडनी है, फिर ये यूरिनरी ट्यूब है, मूत्रवाहिनी, फिर ये मूत्राशय, यूरिनरी ब्लैडर, उसके बाद दिख रहा है मूत्र मार्ग और लास्ट में आपका मूत्र छिद्र जहाँ से आपकी यूरिन बॉडी से आउट होती है। सर नहीं बढ़ रहा। इस तरह से हमारे उत्सर्जन तंत्र में मुख्य रूप से चार भाग हो गए। अब है शरीर में मूत्र कैसे बनता है या शरीर में यूरिन कैसे बनता है, तो छोटी आंत में पाचन क्रिया के फलस्वरूप, पाचन क्रिया जब होती है छोटी आंत में, विशेषकर जब हम प्रोटीन जो लेते हैं तो प्रोटीन का पाचन हमारी छोटी आंत में होता है और प्रोटीन का पाचन होने के बाद अमोनिया गैस बनती है। इसीलिए कहा जाता है कि हैवी प्रोटीन आपको नहीं लेना है। अगर आप हैवी प्रोटीन लेते हैं तो अमोनिया गैस ज़्यादा बनेगी और वो आपकी बॉडी को नुकसान पहुंचा सकती है। और ये अमोनिया गैस हानिकारक होने के कारण इसे शरीर से बाहर निकालना बहुत आवश्यक होता है, किंतु इसे सीधे शरीर से हम बाहर नहीं निकाला जा सकता। इसको क्या करते हैं, यह रक्त के साथ यकृत में पहुंचती है, यकृत मीन्स लीवर में। और जब ये लीवर में पहुंचती है वहाँ क्या करती है, कार्बन डाइऑक्साइड से के साथ मिलकर के यूरिया बना लेती है। देखिए हमने प्रोटीन लिया, प्रोटीन का पाचन हुआ, अमोनिया बनी, अमोनिया का नाइट्रिफिकेशन हुआ और अमोनिया से क्या हो गया, ये अमोनिया सीधे शरीर से बाहर नहीं निकल रही है, यह रक्त के साथ में, ब्लड के साथ में मिल करके लीवर में जा रही है और वहाँ लीवर में कार्बन डाइऑक्साइड रहती है, उस कार्बन डाइऑक्साइड से मिल करके यूरिया बनाती है और यूरिया अमोनिया से कम हानिकारक होता है। और जब यह यूरिया रक्त के द्वारा वृक्क या किडनी में पहुंचता है तो जहां से यह छन करके मूत्र के साथ शरीर के बाहर निकाल दिया जाता है। मूत्र में यूरिया के अलावा मुख्य रूप से पानी होता है। जैसे देखिए आप लोगों ने बहुत सारे स्टूडेंट्स ने देखा होगा कि जब हम पानी कम पीते हैं तो हमारी यूरिन का कलर है जो पेल येलो हो जाता है, थोड़ा हल्का पीला कलर आता है। और जब आप ज़्यादा पानी पीते हो तो आपकी यूरिया, यूरिन का कलर वाइट होता है। उसका कारण क्या है, जब आप कम पानी पीते हैं तो आपके बॉडी से जो अमोनिया है, जो अमोनिया यूरिया बनाई है और जो यूरिया आपके किडनी से छन करके निकलना चाहिए, तो जब यूरिया की मात्रा बढ़ जाती है, कम पानी पियोगे तो वो डाइल्यूट नहीं हो पाता, सांद्र नहीं हो पाता, और जब डाइल्यूट नहीं हो पाता तो वो यूरिया की मात्रा बढ़ जाने के कारण आपके यूरिन में येलो कलर दिखता है। और जबकि यदि आप ज़्यादा पानी पिएंगे तो वो सांद्र हो जाएगा, लिक्विड, लिक्विडिटी बढ़ जाएगी उसकी सांद्रता, और यूरिया के छनने का चांस ज़्यादा हो जाता है और आपकी यूरिन का कलर इसीलिए वाइट दिखता है। तो इसीलिए बच्चों, अपनी किडनी की सुरक्षा के लिए, किडनी से अपशिष्ट पदार्थों को ज़्यादा से ज़्यादा निकालने के लिए आपको अधिक मात्रा में पानी पीना चाहिए। देखिए ये चित्र में आपको दिखाया गया है कि आपके यूरिन का फॉर्मेशन कैसे हो रहा है। तो हमने प्रो-, छोटी आंत में प्रोटीन का पाचन हो रहा, हमने प्रोटीन जो ग्रहण किया उसका पाचन हुआ। प्रोटीन का पाचन होने के बाद क्या हुआ, उसको लीवर में जाता है और लीवर अमोनिया बनी और वो अमोनिया लीवर में जा करके, जो लीवर में कार्बन डाइऑक्साइड है उस कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिल करके यूरिया बना देती है और ये यूरिया फिर किडनी में जा करके छन करके मूत्र के रूप में हमारे शरीर के बाहर निकलता है। इस तरह से यूरिन का निर्माण होता है। अब है अमोनिया। ये देखिए आपको इसमें इक्वेशन से बताया गया समीकरण से अमोनिया प्लस कार्बन डाइऑक्साइड और ये यकृत में रहेगा और फिर जा करके क्या बनाएगा, यूरिया। हमारे शरीर में मूत्र के अलावा विभिन्न क्रियाओं के दौरान और अन्य कुछ उत्सर्जी पदार्थ भी बनते हैं। शरीर में बने कुछ हानिकारक पदार्थों को आहार नली के द्वारा, मल के साथ तथा, तथा कार्बन डाइऑक्साइड व जलवाष्प छोड़ी गई श्वास के द्वारा बाहर निकाल दिए जाते हैं। देखिए आपको चित्र में आहार नली दिख रही है। दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड जल वाष्प छोड़ी गई श्वास के द्वारा भी बाहर निकाला जाता है। इसके अलावा हमारे शरीर में, हमारी त्वचा में, शरीर की त्वचा में, स्किन में पाई जाने वाली पसीने की ग्रंथि से पसीने के साथ कई प्रकार के लवण जो हमारे शरीर के लिए अनुपयोगी होते हैं वो भी बाहर निकाल दिए जाते हैं। इसीलिए हमको पानी की कमी ना हो और हमारे शरीर में अपशिष्ट पदार्थों की मात्रा ना बढ़े, हमको अधिक से अधिक मात्रा में पानी पीना चाहिए और पानी पीने के साथ साथ आपको एक्सरसाइज भी करना चाहिए, जिससे आपके शरीर के जो अपशिष्ट पदार्थ हैं वो पसीने के रूप में बाहर निकाले जा सकें। अब जहाँ तक हमने ये अभी बात की थी मनुष्यों की, अब स्थलीय जीवों की जब हम बात करते हैं तो अधिकांश स्थलीय जीवों में यूरिया के रूप में उत्सर्जी पदार्थ निकलते हैं, परंतु कुछ ऐसे जीव भी होते हैं जो तरल मूत्र का उत्सर्जन नहीं करते। अब देखिए कौन नहीं करता तरल का उत्सर्जन, तो शुष्क वातावरण में पाए जाने वाले जंतु जैसे छिपकली, सांप, कबूतर, तिलचट्टा, कॉकरोच आदि में ठोस अमोनिया यूरिक अम्ल में बदल जाती है। जो ठोस अमोनिया हमारी वो किसमें बदल जाती है? यूरिक अम्ल में, जिससे ये जंतु ठोस रूप में यूरिक अम्ल का उत्सर्जन करते हैं। और पक्षियों की जो बीट का रंग है वो सफ़ेद व काला। आपने देखा होगा जनरली चिड़िया की बीट सभी ने देखी है, सभी के घरों में चिड़िया पेड़ पौधे लगे हुए हैं या छत की उस पे मुंडेर पे सब कहीं चिड़िया बैठती हैं और वहाँ वो बीट भी करती हैं। तो जब आप चिड़िया की बीट देखेंगे या पक्षियों की बीट देखते हैं, उनका जो अपशिष्ट पदार्थ देखते हैं तो वो सफ़ेद और काले रंग का होता है। तो जो उसमें सफ़ेद रंग जो होता है दो कलर का होता है, तो वो सारा उसका भोजन का अपशिष्ट नहीं होता। जो सफ़ेद कलर होता है वो उसका यूरिक अम्ल होता है। जैसे हम लोग यूरिन निकालते हैं तो हमारी यूरिन लिक्विड होती है, द्रव रूप में होती है। पक्षी द्रव रूप में यूरिन नहीं निकालते हैं, उनमें यूरिक अम्ल बनता है और वही यूरिक अम्ल सफ़ेद भाग जो है उनकी बीट में वो यूरिक अम्ल होता है और जो काला भाग है भोजन के अपशिष्ट पदार्थ का होता है। इस तरह से हम देखते हैं कि शुष्क वातावरण में पाए जाने वाले जंतु सांप, छिपकली, तिलचट्टा, कॉकरोच आदि ये सभी और ये पक्षी, ये सभी इनमें सफ़ेद भाग यूरिक अम्ल और काला भाग भोजन के अवशिष्ट पदार्थ इनकी बीट में होता है। नेक्स्ट हम आप जब बात करते हैं जलीय जीवों की, जैसे कि मछलियाँ, तो मछलियाँ कैसे उत्सर्जन करती हैं? तो मछलियाँ शरीर में बनने वाली अमोनिया को, इनमें अमोनिया अपशिष्ट पदार्थ होता है, ये अपने शरीर में बनने वाली अमोनिया को सीधे पानी में घोलकर उत्सर्जित कर देती है, सीधे पानी में अमोनिया को छोड़ देती है, वो अमोनिया पानी में घुल जाती है और इस तरह से मछलियों में उत्सर्जी पदार्थ अमोनिया होता है। नेक्स्ट बारी आती है हमारी सूक्ष्म जीवों की। जब हम सूक्ष्म जीवों की बात करते हैं तो सूक्ष्म जीव के रूप में हमको सबसे पहले एक कोशीय जीव यूनिसेलुलर एनिमल्स जैसे अमीबा, यूग्लीना, पैरामीशियम, हाइड्रा, इन आदि में भी अमोनिया उत्सर्जी पदार्थ के रूप में बनता है और इन जीवों की संरचना सरल होती है। वह इनका पूरा शरीर भी पानी से घिरा रहता है क्योंकि ये पानी में ही पाए जाने वाले जीव हैं। अतः जैसे जैसे अमोनिया गैस बनती जाती है वह स्वतः ही इनके शरीर की सतह से अलग होकर के पानी में घुलती जाती है, पानी में निकाल दी जाती है। इस प्रकार इनका उत्सर्जन की प्रक्रिया होती है। तो सूक्ष्म जीवों में अमीबा, यूग्लीना, पैरामीशियम, हाइड्रा, इन सभी में भी उत्सर्जी पदार्थ अमोनिया होता है और जो कि अमोनिया सीधा पानी में निकाल दी जाती है क्योंकि ये पानी में ही रहते हैं।
अब ये हमने जंतुओं के उत्सर्जन की बात देखी। अगर हम अब पौधों की बात करें तो हम ऐसा नहीं कह सकते कि सिर्फ जंतुओं में ही उत्सर्जन होता है, उत्सर्जन तो पौधों में भी होता है। क्या आपने पौधों में उत्सर्जन देखा है? पेड़ पौधों में भी जंतुओं की तरह उत्सर्जन की प्रक्रिया होती है, परंतु इनमें जंतुओं की तरह उत्सर्जन के लिए विशिष्ट अंग नहीं होते हैं। कई वृक्षों की पत्तियां और छालों को सूख कर हमने गिरते देखा है। वृक्षों की पत्तियां और छालों का सूख करके गिरना ये भी एक उत्सर्जन है उनका। पेड़ की पत्तियां गिरती हैं, उसके बाद उनकी नई पत्तियां आती हैं। कुछ पौधों में जैविक क्रियाएं होती हैं और जैविक क्रियाओं के फलस्वरूप बने उत्सर्जी पदार्थ पौधों की कोशिकाओं में कैल्शियम ऑक्सलेट, कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टलों के रूप में संचित हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं और ये कोशिकाओं में जीवन पर्यंत बने रहते हैं। देखिए, आपकी जैविक क्रियाएं हुई कुछ प्लांट्स में, तो उनमें कोशिकाओं में क्या बना केमिकल्स, कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम कार्बोनेट। और ये कैल्शियम कार्बोनेट और कैल्शियम ऑक्सलेट एक बार बन गए तो वो हमेशा उसमें पौधे की कोशिकाओं में रहेंगे और आप कभी भी उसके फल को, उसके पत्ते को खाएंगे तो उसका इफेक्ट आपको दिखेगा। जैसे कि हम लोग जिमी कांदा या अरबी, जिमी कांदा सभी लोग समझते हैं, चित्र में देखिए आपके अरबी का पत्ता दिख रहा है आपको, कोचई जिसको बोलते हैं, और जिमी कांदा भी दिख रहा है। जिमी कांदा की सब्जी सभी के घर में बनती है। तो जब आप जिमी कांदा खाते हैं या अरबी के पत्ते खाते हैं तो क्या देखते हैं उसमें, अगर उसको अच्छे से साफ ना किया जाए, अच्छे से ना पकाया जाए, अगर उसको अच्छे से साफ ना किया जाए, ना पकाया जाए तो क्या होता है उसमें, आप बोलते खुजली हो रही है, गले में खुजली होती है कुछ खाने से, वो गले में खुजली का कारण क्या है? जिमी कांदा और अरबी के पत्तों की सब्जी खाने पर गले में खुजली या चुभन टाइप की महसूस होती है, तो उसका कारण है उनमें कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल्स जमा हो जाते हैं। और जो कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल्स को यदि हम अच्छे से उनको बॉईल करके, अच्छे से गर्म करके उनको नष्ट नहीं करते हैं तो वो खाने में वो क्रिस्टल्स आपके गले में जाके नुकीले सिरे के रूप में चुभते हैं और इनको हम बोलते हैं रेफाइड। अगर आपसे पूछा जाता रेफाइड क्या है, ये किस में पाया जाता है, या आपसे कहा जाए कि रेफाइड पाए जाने वाले दो पौधों के नाम आप बताइए, तो कुछ पौधों में जैविक क्रियाओं के फलस्वरूप उत्सर्जी पदार्थ के रूप में कोशिकाओं में कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल्स जमा हो जाते हैं और ये जीवन पर्यंत बने रहते हैं और इन्हीं के कारण हमारे गले में खुजली या चुभन महसूस होती है और इन क्रिस्टलों के नुकीले सिरे होते हैं और इन्हीं को हम रेफाइड कहते हैं और इसके एग्जाम्पल आपके अरबी और जिमीकंद। अब हम आगे अगर बात करते हैं, एक हम प्रैक्टिकल करके देखते हैं। अभी बेटा आप लोग आ नहीं रहे हैं लॉकडाउन के कारण स्कूल, जब आप स्कूल आएंगे तो हम इस प्रैक्टिकल को करके बताएंगे और आप करेंगे, आप खुद करेंगे, इसको करवाएंगे आपसे। तो इसके लिए हमने क्या किया है, हम एक बरगद की पत्ती लेते हैं और उसकी अनुप्रस्थ काट काटते हैं। अनुप्रस्थ काट कैसे काटेंगे, हमको महीन अनुप्रस्थ काट काटनी है। तो उसको काटने के लिए हम क्या करते हैं, एक आलू का टुकड़ा ले लेते हैं और आलू के टुकड़े के बीच में कट लगा देते हैं और उसमें हम इस बरगद की पत्ती को रख देते हैं। और उसको रखने से अब उसके बाद हम उसकी पतली महीन स्लाइस काटेंगे तो वो हमारी अनुप्रस्थ काट आसानी से उसकी निकल जाएगी, क्योंकि हम एक सिर्फ पीपल की पत्ती को पकड़ के उसकी आसानी से अनुप्रस्थ काट काटना थोड़ा कठिन होता है। बट यदि हम आलू के बीच में या कद्दू लेंगे, कद्दू का टुकड़ा लें, उसके बीच में भी रख के हम अनुप्रस्थ काट काट सकते हैं। तो उसके बीच में भी रख के जब हम अनुप्रस्थ काट काटते हैं तो वो आसानी से कट जाती है। अब अनुप्रस्थ काट आपने काट ली, काटने के बाद इस प्रैक्टिकल को करने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए, तो सबसे पहले तो आपको बरगद की पत्ती चाहिए थी। उसके बाद आती आवश्यक सामग्री की बात, तो बरगद की मोटी पत्ती, फिर ग्लिसरीन, ग्लिसरीन अभी सभी लोग जानते हैं, फिर पानी भी चाहिए, स्लाइड, कांच का स्लाइड पट्टी चाहिए, अनुप्रस्थ काट काटने के लिए उसकी नया ब्लेड चाहिए या नया कटर चाहिए, फिर हमको माउंटिंग के लिए लाल स्याही चाहिए या सेफ्रेनिन चाहिए। अगर आपके यहाँ प्रयोगशाला है तो आपको सेफ्रेनिन मिल जाएगा, बट यदि प्रयोगशाला नहीं है, आपके पास सेफ्रेनिन नहीं है, तो आप लाल स्याही का उपयोग कर सकते हैं। और अगर आपको लाल स्याही भी नहीं मिल रही है तो आलता आप सभी के घर में रहता है, आप आलता का प्रयोग कर सकते हैं। और सबसे मेन चीज़ चाहिए जो हमको इस अनुप्रस्थ काट को देखने के लिए सूक्ष्मदर्शी, सरल सूक्ष्मदर्शी मिल जाएगा, उससे हमारा काम हो जाएगा। अब इसमें क्या होता है, पौधों की कोशिकाओं में कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टलों के रूप में ये संचित हो जाते हैं। कैसे संचित होते हैं, देखिए हम यदि पत्ती की अनुप्रस्थ काट देखते हैं तो ऊपर में हमको जाइलम फ्लोएम दिख रहे हैं और जो बंडल के रूप में दिख रहे हैं वो कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल और कैल्शियम ऑक्सलेट के क्रिस्टल हमको दिखाई दे रहे हैं। तो इस तरह से हम देखते हैं कि पौधों की कोशिकाओं में अपशिष्ट पदार्थ के रूप में कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम कार्बोनेट क्रिस्टलों के रूप में जमा होते हैं और जिन पत्तियों में या जिन पौधों में ये क्रिस्टल्स जमा होते हैं कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम कार्बोनेट, उनको हम रेफेल्ड बोलते हैं। अब इस प्रयोग को हम कनेर की पत्ती, बेर की पत्तियाँ, मनी प्लांट, अरबी की पत्तियाँ और कंद को लेकर के दोहरा सकते हैं। तो अब देखिए हम कितने पौधों पे प्रयोग कर सकते हैं। मनी प्लांट सभी के घर में पाया जाता है। कनेर का पौधा एक ऐसा पौधा है जो हर जगह पाया जाता है। बेर तो सभी बच्चे जानते हैं, अभी छुट्टियों में दिन रात बेर में तोड़ने के लिए घूमते हैं, है ना। और अरबी की पत्तियां, अरबी की सब्जी सभी के घर में बनती है, अरबी के पत्ते की। तो इस तरह से आप इन कंदों का उपयोग करके अब आप अरबी का पत, अरबी की पत्तियां खाएंगे या तो आप बेर की पत्तियां तोड़ेंगे, जिमी कांदा की सब्जी खाएंगे। तो अब आप अपने घर में बता सकते हैं कि हमको अगर ये जिमी कांदा खा रहे हैं और हमारे गले में वो क्यों चुभ रहा है, क्योंकि उसमें कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल्स होते हैं, इसलिए इनके कारण ये हमको चुभता है। अब आगे बात करते हैं हम, पौधों में कुछ ऐसे उत्सर्जी पदार्थ भी बनते हैं जो मनुष्य के लिए उपयोगी हैं। हम ये नहीं कह सकते कि सिर्फ पौधे के उत्सर्जी पदार्थ हमारे लिए अनुपयोगी हैं। जैसे हमने देखा कि अभी पौधे की पत्तियां झड़ गई हैं, छाल निकल गई है, तो वो उत्सर्जी पदार्थ हो गए। अब उसके बाद दूसरा हमने देखा कि कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम कार्बोनेट के क्रिस्टल्स रेफिल्ड जो हैं वो हमारे लिए उपयोगी नहीं हैं, परंतु कुछ ऐसे उत्सर्जी पदार्थ हैं जो हमारे लिए बहुत उपयोगी हैं और पौधों के मैक्सिमम पदार्थ उत्सर्जी पदार्थ हमारे लिए उपयोगी हैं। इवन जो सूखी लीव्स और जो छाल निकल रही हैं उनका भी उपयोग हम करते हैं। मान लो नीम का पेड़ है, नीम की पत्तियां झड़ गई हैं, अगर उनको हम इकट्ठा करके जलाते हैं तो उसके धुएं से मच्छर भाग जाते हैं, वातावरण में शुद्धता आती है। बाकी जो पत्तियां हैं उनको हम इकट्ठा करके मीड़ के गोबर के साथ छेना बनाने में उपयोग करते हैं, भूसा बनाने में, जानवरों को खिलाने में बहुत सारे उपयोग हैं।
अब बारी आती है जो उत्सर्जी पदार्थ मनुष्य के लिए उपयोगी हैं, जैसे गोंद। गोंद कभी आपने सोचा है कैसे प्राप्त होती है? हमारे अधिकतर बच्चे ग्रामीण परिवेश से हैं, जो ग्रामीण परिवेश वाले बच्चे हैं वो गोंद को अच्छी तरह समझते हैं और शहरी परिवेश में भी अब बच्चे सब प्रैक्टिकल करके देखते हैं, सब करके देखिए सीखिए सब जानते हैं। आपको ज़्यादा दूर नहीं जाना है, आपके घर के पास यदि बबूल का पेड़ नहीं है, मुनगा का पेड़ एक ऐसा पौधा सहजन का जो लगभग हर मोहल्ले में लगा होता है, तो मुनगा या सहजन का पौधा भी आप देखेंगे और उसके तने में आप कट लगा दीजिए दो तीन, और कट लगाने के बाद देखेंगे कि उससे लिक्विड निकलता है। बबूल के पेड़ में, मुनगा में, तो कट लगाने के बाद उसे लिक्विड निकलता है और जैसा कि हमारे चित्र में दिख रहा है गोंद लिखा हुआ उसमें, तो वो जो लिक्विड है वो आ करके ऐसा बूंद के रूप में इकट्ठा हो जाता है और ज़्यादा कट लगा होगा तो वो बह करके और बाहर तक निकल के आता है और ये फिर धीरे धीरे कड़ा हो जाता है और जब इसको हम कड़ा हो जाता है निकाल लेते हैं तो यही हमारा गोंद के रूप में हमको प्राप्त होता है। तो यह भी पौधे का एक उत्सर्जी पदार्थ है, परंतु यह हमारे लिए उपयोगी है। गोंद गोंद एक हमारे भोजन का अभिन्न अंग भी हो सकता है और यह स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। यह शरीर को मजबूती और शक्ति प्रदान करता है। उसके बाद बारी आती है आपकी रबर की। जैसे दूसरे डायग्राम में आपको दिख रहा है रबर, तो रबर भी पौधे का उत्सर्जी पदार्थ है। इसके लिए भी उसके पौधे में कट लगा दिया जाता है और कट लगाने के बाद रबर प्लांट का जो लेटेक्स निकलता है, जो लिक्विड निकलता है, उसको इकट्ठा किया जाता है उस लिक्विड को, और उस लिक्विड को इकट्ठा करके सुखा दिया जाता है पट्टी के रूप, और फिर उससे रबर बनती है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि पौधों के हमको विभिन्न प्रकार के बहुत सारे उत्सर्जी पदार्थ मिलते हैं और जिनसे हमको फायदा है। अब शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को निकालने की प्रक्रिया। कोई भी जीव है और जीव के शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को निकाले, जीव मीन्स चाहे पौधे हों चाहे जीव जंतु हों, कोई भी हो, उनके शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को निकालने की प्रक्रिया को हम उत्सर्जन कहते हैं। अब उत्सर्जन के लिए मुख्य रूप से कौन-कौन से अंग मनुष्य में पाए जाते हैं या जीवों में पाए जाते हैं, तो इसमें हमने जैसे चित्र में देखा था पहले मनुष्य के लिए जब बात हुई थी तो मनुष्य में वृक्क, मूत्रवाहिनी, मूत्राशय व मूत्रमार्ग, ये चार मुख्य रूप से अंग पाए जाते हैं और इनसे मिलकर के हमारे उत्सर्जन तंत्र का निर्माण होता है, जिसको हम बोलते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम। ये उत्सर्जन तंत्र हमारे लिए बहुत उपयोगी है। देखिए, क्योंकि जितना हमको कोई भी डाइट को, खाने को भोजन को, पानी को शरीर में लेना आवश्यक है। यदि हम पानी के बिना ज़िंदा नहीं रह सकते, कहा जाता है तो उतना ही उसको निकालना, उसके अपशिष्ट पदार्थ को शरीर से बाहर निकालना आवश्यक है। क्योंकि यदि आपने पानी पिया है, पानी पीने के बाद आपके शरीर में यूरिन का निर्माण हो रहा है, मूत्र का निर्माण हो रहा है और मूत्र का निर्माण होने के बाद शरीर से यदि वो यूरिन के रूप में बाहर नहीं निकलेगा तो वो आपके शरीर को अपशिष्ट पदार्थ नुकसान पहुंचाएँगे। आपने देखा है कई लोगों को, आपको छोटे बच्चों को अभी उतना समझ में नहीं आता, पर आप बड़ों से पूछिए आपके घर में ये कॉमन चीज़ है कि अगर किसी की यूरिन रुक जाती है, पेशाब नहीं निकल रही है, तो वो आपके शरीर के विभिन्न अंगों को नुकसान पहुंचाएगी, शरीर में सूजन हो जाएगी, पूरा शरीर पेन करेगा। तो जितना आपके शरीर में खाना लेना जरूरी है, उतना ही आपका अपशिष्ट पदार्थों को निकालना भी जरूरी है और इन सब के लिए एक नियमित समय रखना चाहिए। आप सुबह उठिए, फ्रेश होइए, तब नाश्ता करिए, बाकी चीज़ करिए। तो इस तरह से आपको उत्सर्जन तंत्र का आपके शरीर में बहुत महती भूमिका है। इसके बाद बारी आती है यकृत में अमोनिया को यूरिया में बदल दिया जाता है। अब देखिए हमारा यूरिन के निर्माण के लिए क्या किया जाता है, जो हमने खाना खाया और प्रोटीन जो लिया, प्रोटीन का पाचन हुआ और प्रोटीन का पाचन होने के बाद क्या बनी, अमोनिया। और ये अमोनिया ब्लड में मिल करके लिवर में जाती है और लिवर में जा कर के अमोनिया कार्बन डाइऑक्साइड के साथ मिल करके यूरिया में बदल जा रही है। और जब वो अमोनिया लिवर में गई, कार्बन डाइऑक्साइड से मिली और यूरिया में बदल गई, और फिर ये यूरिया पानी मिल करके यूरिन के रूप में शरीर से बाहर निकलता है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कभी-कभी हमारी यूरिन का कलर येलो क्यों होता है, हमारी पेशाब का रंग पीलापन लिए हुए क्यों होता है, तो उसका कारण क्या होता है कि आपकी यूरिन में यूरिया की मात्रा बढ़ जाती है तो उसका रंग पीलापन होता है। इसलिए आपको अधिक मात्रा में पानी पीना चाहिए, जिससे पानी पीने से आपको शरीर में जो अपशिष्ट पदार्थ हैं उनकी कमी होगी और आपकी यूरिन में लिक्विडिटी बढ़ेगी। और इसीलिए हम कह, कहा जाता है कि आप अपने किडनी, किडनी मीन्स वृक्क है ना, वृक्क मीन्स किडनी, जो किडनी है मुख्य रूप से आपके, और यकृत जो लिवर है, इन दोनों को सही रूप से सुचारू रूप से काम कर सकें, अच्छे से रहें। इसीलिए आपको पर्याप्त मात्रा में पानी पीना चाहिए और उससे आपके शरीर के अपशिष्ट पदार्थ आपके शरीर में जमा ना हो, वो पर्याप्त रूप से छन सके और यूरिन के रूप में बाहर निकल सके।
आगे बारी आती है वृक्क रक्त में से अपशिष्ट पदार्थों को छानने का काम करता है। अभी आप लोग क्लास सेवेंथ के स्टूडेंट हैं तो अभी आपको वृक्क के कार्य और वृक्क की पूरी संरचना, जो वोमन सपोर्ट और बाकी हैनले लूप और कैसे छनता है ब्लड, अभी आपको सिर्फ यूरिन फॉर्मेशन है आपके कोर्स में। नेक्स्ट क्लास में आपको यूरिन का निकलना, यूरिन का छनना, कि मूत्र कैसे छनता है, मूत्र के छनने की प्रक्रिया वो आपको आगे क्लास में बताई जाएगी नेक्स्ट क्लास में। तो वृक्क रक्त में से अपशिष्ट पदार्थों को छानने का काम करता है। अगर आपसे पूछा जाए वृक्क का कार्य बताइए या किडनी का काम बताइए, तो वृक्क रक्त में से अपशिष्ट पदार्थों को छानने का कार्य करता है। आगे बारी आती है आपकी शुष्क वातावरण में रहने वाले जंतु यूरिक अम्ल के उत्सर्जन ठोस रूप में करते हैं। अब देखिए, हमने देखा कि यूरिक अम्ल हमारी बॉडी से निकलता है, जो यूरिया के रूप में निकलता है वो लिक्विड रूप में निकलता है, परंतु शुष्क वातावरण में रहने वाले जंतु जैसे छिपकली, कॉकरोच, पक्षियों की पीठ, तो ये सब यूरिक अम्ल का उत्सर्जन ठोस रूप में करते हैं और इनकी जो बीट में जो सफ़ेद रंग होता है वो यूरिक अम्ल के कारण होता है और जो काला रंग होता है वो भोज्य पदार्थ के अपशिष्ट का होता है। अब अगला है मनुष्य के उत्सर्जी पदार्थ मूत्र, पसीना, लवण, गैसें इत्यादि हैं। तो इस तरह से हमने देखा, इस तरह से हमने देखा कि ये हो गए जंतुओं के अपशिष्ट पदार्थ। आगे हमने अभी देखा था कि पौधों के अपशिष्ट पदार्थों की बारी जब हमने बात की थी तो पौधों के अपशिष्ट पदार्थों के रूप में हमने देखा था कि पत्तियां, सूखी पत्तियां, पेड़ों की छालें, और हमने आगे जिमी कांदा और अरबी की बात की थी, तो इनको खाने से हमारे गले में खुजलाहट होती है, चुभन होती है, तो उनमें उत्सर्जी पदार्थ के रूप में कैल्शियम ऑक्सलेट और कैल्शियम कार्बोनेट पाए जाते हैं, जिनको हम रेडिल्फ बोलते हैं, और यह हमारे शरीर के लिए फायदेमंद नहीं है। जबकि कुछ उत्सर्जी पदार्थ हमने ऐसा देखा कि जो हमारे शरीर के लिए फायदेमंद भी हैं, जैसे गोंद हमने देखी, विभिन्न पौधों की गोंद प्राप्त होती है जिसका हम लड्डू बनाने में उपयोग करते हैं और विभिन्न प्रकार के खाने में उपयोग करते हैं, ताकत के लिए उपयोग करते हैं। दूसरी तरफ हमने देखा कि रबर प्लांट से रबर प्राप्त होती है, रॉल प्राप्त होती है। तो इस तरह से जो पौधे के उत्सर्जी पदार्थ हैं वो हमारे लिए सिर्फ नुकसानदायक ही नहीं है, बल्कि हमारे लिए फायदेमंद भी हैं।
आगे हम होमवर्क देखते हैं बच्चों, आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है और जो भी होमवर्क गृह कार्य आपको दिया जा रहा है उसको अच्छी साफ सुथरी सुंदर राइटिंग में आप कॉपी में लिखेंगे। अब देखिए आपका पहला क्वेश्चन है, हमारे शरीर से अपशिष्ट पदार्थों को निकालना क्यों आवश्यक है? तो क्यों आवश्यक है? अपशिष्ट पदार्थ क्या हमारे शरीर के लिए फायदेमंद होंगे? नहीं होंगे। यदि अपशिष्ट पदार्थ ज़्यादा देर तक रहेंगे हमारे शरीर में तो वो शरीर को नुकसान पहुंचाएंगे। उसके बाद है वृक्क कहाँ स्थित होते हैं? तो हमारे शरीर में कितने वृक्क होते हैं? हमने आपको बताया था चित्र में एक जोड़ी मीन्स दो वृक्क होते हैं, और वो कहाँ? उदर गुहा के पास। मूत्र का निर्माण कैसे होता है? मूत्र के निर्माण के लिए जैसा कि हमने आपको बताया था, हमने क्या किया सबसे पहले, आपने जब खाना खाया तो जो प्रोटीन है उसका पाचन होता है और प्रोटीन के पाचन से अमोनिया का निर्माण होता है और वो अमोनिया ब्लड के साथ मिलकर के आपके यकृत में या लीवर में चली जाती है और वहाँ कार्बन डाइऑक्साइड के साथ क्रिया करके अमोनिया किसमें बदल जाती है? यूरिया में। और यही यूरिया पानी के साथ मिलकर के मूत्र के रूप में आपके शरीर से बाहर निकलता है मूत्र के साथ। पक्षियों में किस प्रकार का उत्सर्जन होता है? आपने देखा पक्षियों में कुछ में ठोस रूप में उत्सर्जित हो, उत्सर्जन होता है यूरिक अम्ल के रूप में। जैसे हमने पक्षियों की बीट देखी, कुछ सफ़ेद कुछ काली होती है, तो जब सफ़ेद बीट होती है वो यूरिक अम्ल की होती है और जो काली बीट होती है वो उनके भोजन का उत्सर्जी पदार्थ है। फिर मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस चित्र को सभी बच्चे बनाएंगे। जैसे कि हमने आपको बताया सीधा पहले मनुष्य के शरीर में मुख्य रूप से उत्सर्जन तंत्र में चार भाग बताए आपको, चार अंग है ना। एक जोड़ी वृत्त बताया, वृक्क बताया, रक्त वाहिकाएं, मूत्र वाहिनियां, मूत्राशय और मूत्रमार्ग। इस तरह से आपका उत्सर्जी तंत्र का चित्र बनता है। अब पक्षियों के बीट का रंग कौन सा होता है? मैंने आपको अभी बताया था, सफेद और काला, सफेद यूरिक अम्ल के कारण और काला उनके भोज्य पदार्थ के कारण। अगला क्वेश्चन यदि हम होमवर्क में देखते हैं तो हमारे शरीर में यकृत के क्या कार्य हैं? हमारे शरीर में यकृत का क्या कार्य है या लीवर का क्या काम है? तो लीवर क्या करता है हमारे शरीर में? जो हमारे शरीर में अमोनिया है वह रक्त के साथ मिलकर के यकृत में आती है, लीवर में आती है और लीवर में जो कार्बन डाइऑक्साइड रहती है उसके साथ क्रिया करके वो क्या बना लेती है आपका यूरिया। और यही यूरिया आपके मूत्र के साथ, यूरिन के साथ मिलकर के हमारे शरीर से बाहर निकल जाती है। आगे भी आपको होमवर्क है। हम्म, आगे होमवर्क में आप और क्वेश्चंस लिखेंगे कि पौधों में कौन से जो कण पाए जाते हैं पौधों के, कौन से उत्सर्जी पदार्थ हैं जिनको खाने से हमारे गले में चुभन होती है या गला खुजलाता है, उससे संबंधित दो पौधों के आपको नाम लिखना है और ये किन कारणों के कारण होता है, किन उत्सर्जी पदार्थ के कारण होता है। उसके बाद आपको पौधों के तीन उपयोगी उत्सर्जी पदार्थ, ऐसे तीन उत्सर्जी पदार्थों के आपको नाम बताना है जो पौधों के लिए लाभदायक हैं। इस तरह से हमने देखा कि पौधों और जंतुओं में विभिन्न उत्सर्जी पदार्थ होते हैं और यही हमारे सजीवों के उत्सर्जी पदार्थ हैं। धन्यवाद।